नमस्कार दोस्तों, जय भैरवनाथ। आइए इस चैनल के माध्यम से आप सभी दोस्तों का मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूं। तो दोस्तों, बहुत से कमेंट्स मेरे पास में आए कि महाराज जी भूत प्रेत निकालने के कुछ टोटके हो तो वो आप इस चैनल के माध्यम से कोई वीडियो बना करके हमारे को बताइए। तो आज दोस्तों उसी विषय से संबंधित ये वीडियो मैंने बनाया है कि भूत प्रेत को हम घर पर टोने टोटके के द्वारा कैसे निकाल सकते हैं। सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि भूत प्रेत होते क्या हैं, क्योंकि दोस्तों भूत प्रेतों की बहुत सी जातियां हैं जिनको हमारे शास्त्रों में वर्णित हैं। जितने भी शब्द हमारे शास्त्रों में वर्णित है वो सब शब्द है जो सत्य हैं, जैसे भूत, प्रेत, पिशाच, ब्रह्म राक्षस, कच्चा कलवा, डाकनी, शाकनी, पिशाचनी, शोकता, भोक्ता, जिन जिन्नात, बेताल, खबीस, ये अनेकों प्रजातियां हैं भूत प्रेतों की। तो सबसे पहले फिर ये बात समझनी हमारे को ज़रूरी है कि आखिर भूत प्रेत बनते क्यों हैं। मैं एक भूत प्रेतों का अलग से आपको वीडियो बनाऊंगा कि आखिर भूत किसको कहते हैं, प्रेत किसको कहते हैं, ब्रह्म राक्षस किसको कहते हैं, कच्चा कलवा या कच्चा मसान किसको कहते हैं, डाकनी शाकनी किसको कहते हैं। तो ये भूत प्रेतों की अनेकों प्रजातियां हैं दोस्तों। पहले सबसे पहले तो हमारे को ये जानना जरूरी है कि भूत प्रेत बनते कैसे हैं, क्यों बनते हैं। जैसे दोस्तों हमारी ये दुनिया है, ये मृत्यु लोक है जिसको हम भूलोक कहते हैं। नीचे भूलोक, पातालोक, ऊपर स्वलोक, जैसे सात लोक नीचे हैं, सात लोक ऊपर हैं, चौदह भुवन का चौदह भुवन कहते हैं। फिर ब्रह्मलोक, विष्णुलोक, शिवलोक, अनेकों लोक हैं। तो अब ऐसे ही जैसे मनुष्य योनि है, ऐसे ही भूत योनि है, प्रेत योनि है, डाकनी, शाकनी, पिशाचनी, इन सब की योनियां हैं दोस्तों। उन योनियों में कर्मों के आधार पर जो जीव होता है वो भटकता है, कर्मों के आधार पर। अब भूत प्रेत कैसे बनते हैं? तो जिसकी अकाल मृत्यु हो जाती है, अकाल मृत्यु यानी ट्रेन के आके आकर कटकर मर गया, जिसने आत्महत्या कर ली, किसी बिल्डिंग से कूद करके जिसने आत्महत्या कर ली, अपने शरीर पर आग लगा ली, अग्नि के द्वारा दाह संस्कार कर लिया, अग्नि के द्वारा आत्महत्या कर ली, तो ऐसे अनेकों जो आत्महत्या करता है या एक्सीडेंटल जिसकी मौत हो जाती है, तो अचानक दुर्घटना के अंदर जिसकी मौत हो जाती है उसको हम अकाल मृत्यु कहते हैं। यानी कि काल को भी जिसका पता नहीं है, काल को भी उसका पता नहीं है, उसे हम अकाल मृत्यु कहते हैं। तो एक प्रकृति के द्वारा निर्धारण की भी आयु होती है, और एक अकाल मृत्यु हो जाती है तो वो बाकी की आयु को कहाँ भोगता है? तो वह प्रेत योनि में चला जाता है दोस्तों, जिसमें कुछ कुछ पितर बन जाते हैं, कुछ भूमियाँ बन जाते हैं। तो ये प्रेत, यानी प्रेत बनते क्यों हैं कि किसी के मन के अंदर इच्छा रह जाती है। यानी भगवान कृष्ण ने गीता में अर्जुन से कहा था, अर्जुन ने पूछा था कि प्रभु आपने सब कुछ तो बता दिया, लेकिन मनुष्य का अगला जन्म कैसा होगा? मनुष्य का अगला जन्म कैसा होगा? तो भगवान कृष्ण ने कहा कि हे अर्जुन, मनुष्य का जो अगला जन्म है वो मनुष्य के स्वयं के हाथ में है। मनुष्य का जो अगला जन्म है मनुष्य के स्वयं के हाथ में है। तो अंत गति सो मति, तो जिसकी अंत समय में जो गति होती है, जो मति यानी बुद्धि जो होती है, जिसके आसक्ति रह जाती है, जो मन में इच्छा रह जाती है, मनुष्य उसी योनि में चला जाता है। तो अब मनुष्य की इच्छा रह जाती है परिवार से मिलने की, कुछ भोग भोगने की, खाने पीने की, पैसे रुपये पैसों की, तो वह मनुष्य जो वह जीव है प्रेत योनि में चला गया है, वह तीन तत्वों में चला जाता है दोस्तों। हमारा जो तत्व है वो पांच तत्व है और प्रेत योनि में जो चला जाता है उसके तीन तत्व होते हैं। यानी उसको सब कुछ महसूस होता है, सूक्ष्म शरीर होता है तो उसको सब कुछ महसूस होता है, केवल कर्मेंद्रियां ही उसके पास नहीं होती है, ज्ञानेंद्रियां उसके पास में होती है। उसको वैसे ही प्यास लगती है, वैसे ही भूख लगती है, वैसे ही सब इच्छा होती है। तो अब वो इन इच्छाओं की पूर्ति के लिए शरीर को ढूंढता है, वो इन इच्छाओं की पूर्ति के लिए शरीर को ढूंढता है और वो उस शरीर के माध्यम से अपनी इच्छा पूर्ति करता है। कोई भोग भोगता है, कोई खाने पीने का शौकीन होता है तो खाता पीता है, कोई पैसे का शौकीन होता है तो रुपये पैसे की अपनी इच्छा पूरी करता है। तो वो अपनी इच्छा के लिए वो किसी शरीर के अंदर बढ़ करके और अपनी इच्छाओं को पूर्ति करता है, तो हम कहते हैं उसके अंदर भूत प्रेत आ गया, क्योंकि वो जो शरीर होता है वो अलग हरकतें करने लग जाता है। यानी उसके अंदर जो जीव होता है वो बन जाता है और जो प्रेत होता है वो उसके ऊपर हावी हो जाता है और अपनी तरह की हरकतें करना लग जाता है। तब हम लोग कहते हैं कि इसको प्रेत लग गया। अब प्रेत कब लगता है दोस्तों? सबसे पहले कि जिस व्यक्ति का ओरा कमजोर होता है, जिस व्यक्ति का ओरा कमजोर होता है, शरीर का एक ओरा होता है, अगर वह ओरा कमजोर होगा तो उस व्यक्ति को प्रेत लग जाएगा। और जिसकी कुंडली में शनि के साथ में राहु बैठा है, शनि के साथ में केतु बैठा है, उस व्यक्ति के साथ में भी यह घटना होती है। ज्योतिष के माध्यम से हम देखें तो फिर प्रेत लगता है कि शरीर का ओरा तो कमजोर होता है, लेकिन घर का ओरा भी कमजोर होता है, क्योंकि उस घर के अंदर नेगेटिव ऊर्जा होती है दोस्तों। घर के अंदर देवी देवता बंधे हुए होते हैं, यानी न उस घर के अंदर पितरों का आशीर्वाद होता है जो हमारे कुल के पितर होते हैं, न कुल देवी कुल देवता का आशीर्वाद होता है। तभी जाकर के ये प्रेत जो होते हैं वो हमारे घर के अंदर हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं। क्यों? कि न तो हमारे कुल देवी कुल पितरों का आशीर्वाद होता है, क्योंकि ये जो कुल देवी होती है, कुल देवता होते हैं और जो हमारे घर के पितर होते हैं वो हमारी रक्षा करते हैं। अब वैसे छोटे मोटे जो प्रेत होते हैं, हवा होती है, उसको हम इन टोटकों के द्वारा दोस्तों निकाल सकते हैं। आज मैं जो आपको टोटके बता रहा हूं वह छोटी मोटी जो हवा होगी, छोटी मोटी हवा होगी या छोटा मोटा कोई प्रेत होगा जिसकी शक्ति कम होगी, वही इन टोटके के द्वारा दोस्तों निकल सकता है। अगर कोई जिन जिन्नात लग गया है और कोई कच्चा मसान अगर पे आप पे लग गया है तो किसी भैरव साधक के द्वारा या काली के साधक के द्वारा ही वह निकाला जाएगा, अन्यथा वह नहीं निकलेगा। क्योंकि छोटे मोटे टोटकों के द्वारा मैं तो देखो हमेशा दोस्तों सत्य कहता हूं, क्योंकि मैंने अपने जीवन के अंदर में ये काम किए हैं और इन कामों के द्वारा मैंने देखा है कि जो टोटके होते हैं, जो मंत्र होते हैं, उनके द्वारा हम छोटे मोटे ही प्रेतों को कोई नज़र होती है या कोई चौराहे की हवा होती है, जैसे हम जिसको हम कहते हैं चौराहे पे पग आ गया, तो उसको ही हम निकाल सकते हैं। अन्यथा हम जो पावरफुल, जो शक्तिशाली प्रेत होते हैं, जो सब ब्रह्म राक्षस होते हैं, कच्चे मसान होते हैं, और जो पिशाचनी होती है, डाकनी शाकनी होती है, उनको हम इन टोटकों के द्वारा नहीं निकाल सकते। केवल छोटे मोटे टोटकों को के द्वारा छोटे मोटे प्रेतों को, छोटी मोटी जो हवा होती है उसको हम निकाल सकते हैं। तो आइए दोस्तों, मैं कुछ टोटके आपको बताता हूं। क्यों कि बहुत से लोग गांव में रहते हैं, बहुत से लोग ऐसी जगह पर रहते हैं जिनका संपर्क किसी तांत्रिक के द्वारा, किसी जो साधक होता है, कोई साधक होता है, काली का साधक होता है, भैरव का साधक होता है, तो जब तक उसका संपर्क उन साधकों से नहीं हो जाता तब तक आप इन टोटके के माध्यम से आप भूत प्रेतों का समाधान कर सकते हैं। तो अब मैं आज आपको उन टोटकों के बारे में जानकारी दे रहा हूं दोस्तों, जो मैंने खुद ने जीवन में किए हैं और उनका चमत्कार, उनका आशीर्वाद मैंने प्राप्त किया है। तो सबसे पहले जो रोगी होता है जिसके ऊपर भूत प्रेत लगाया गया है दोस्तों, तो उसको गोमूत्र का पान कराएं। प्रतिदिन सुबह खाली पेट में उसको गोमूत्र का पान कराना है। और अपने एक जो कंडा होता है गाय का, देसी गाय का कंडा होता है, गोबर का जो, जो हम जिसको बोलते हैं उपला छाना, उसके ऊपर उसको जला करके ब्रास कपूर होता है, ब्रास कपूर जो शुद्ध कपूर जिसको हम बोलते हैं, वो कपूर जला करके और उसके ऊपर थोड़ी गुग्गुल, लोबान और थोड़ी सी हींग डाल देनी है और पीली सरसों डाल देनी दोस्तों। उसकी जो धूप होती है, उसका जो धुआं होता है, उस रोगी पर वह धुआं आपको करना है। तीसरा जो मैंने आपको उतारा बताया था, मेरे इस वीडियो के अंदर, मेरे जो वीडियो है उसमें उतारा है और उतारे का सामान भी लिखा हुआ है, उतारा किस प्रकार करना है दोस्तों। तो वह उतारा आपको करना है केवल शनिवार की रात्रि को, रविवार की रात्रि को या अमावस्या को ही यह उतारा आपको करना है। चौथा प्रयोग है, ग्यारह नींबू आप ले लेना, ग्यारह जायफल ले लेना और थोड़ी सी पीली सरसों और राई, ये लेकर के एक नींबू पकड़ना हाथ में और एक जायफल ले लेना, एक नींबू, एक जायफल, थोड़ी राई और थोड़ी पीली सरसों। योगी के जो रोगी होता है उस रोगी के सिर के ऊपर उसको अपने हाथ के द्वारा सात बार घुमाना है और मंत्र के द्वारा बम भैरवायन में, बम भैरवायन में, बम भैरवायन में भैरू जी का मंत्र बोलते हुए सात बार घुमा करके और बाहर घर के बाहर अग्नि प्रज्वलित करनी है। घर के बाहर अग्नि प्रज्वलित करके एक बार उतारा करके उस अग्नि में वह नींबू, वह जायफल, वह राही और पीली सरसों उसमें डाल देनी है। सात बार ऐसे उतारा करके ऐसे ग्यारह बार आपको वो, वो ग्यारह नींबू के उतारे करने हैं। फिर आप हींग, थोड़ी सी हींग ले लेना, थोड़ा सा लहसुन ले लेना। हींग और लहसुन का पेस्ट बना करके, दोनों को हींग लहसुन का पेस्ट ऐसा एकदम चटनी के तौर पर बना करके और उसका जो पेस्ट है वो थोड़ा आंख के ऊपर लगा देना, थोड़ा नाक के ऊपर लगा देना, क्योंकि दोस्तों जो भूत प्रेत होते हैं वो इसकी गंध को सहन नहीं कर पाते हैं और छोटी मोटी जो हवा होगी ना उस इस पेस्ट की, इस हींग की, लहसुन की जो गंध होती है उसके द्वारा वो बाहर निकल जाएगी। फिर उसके बाद में अगर कोई गोरखनाथ जी का सिद्ध धूना है कहीं आसपास में आपके, और कोई सिद्ध कोई अपने 108 कुंडी हवन की आप, आपके भस्म है, भस्म जो जिसको हम राख बोलते हैं, धूने की भस्म होती है, वो अगर आपके घर में है तो गंगा जल में मिला करके तीन बार, दिन में तीन बार उस भस्म को आपको उस रोगी को पिलाना है, उस भस्म को पिलाना है। फिर एक जो है आपको एक उतारा और करना है, वो आपको मैं बताता हूँ। सवा दो किलो बाजरी, सवा दो किलो बाजरी आप ले लेना, बाजरी का दलिया, जो बाजरी का दलिया होता है वो लेकर के और उसके अंदर आधा किलो गुड़ मिला देना और थोड़ा पानी मिला करके मिट्टी के हांडी में उसको पका लेना। पकाने के बाद में जब मिट्टी की हांडी ठंडी हो जाए तो उसके बाद में उस रोगी के ऊपर से सात बार घुमा करके शनिवार, रविवार या अमावस्या के दिन चौराहे पर रख करके आ जाना। ये एक उतारा टोटका आप कर लेना। उसके बाद में दोस्तों जो रोगी है अगर वो पढ़ सकता है तो उसको ग्यारह बजरंग बाण के पाठ, जो बजरंग बाण होते हैं, बजरंग बाण का पाठ आपको उसको ग्यारह बार करवाना है। ग्यारह बार बजरंग बाण के पाठ वह प्रतिदिन करे और ग्यारह दिन तक करने हैं बजरंग बाण के पाठ, ग्यारह पाठ ग्यारह दिन तक बजरंग बाण के करने हैं, जिससे क्या होगा, उसका ओरा मजबूत हो जाएगा। तो बजरंग बाण के पाठ करने से जो छोटी मोटी हवा होती है, छोटे मोटे भूत प्रेत होते हैं, वो दोस्तों निकल जाती है हवा। छोटी मोटी जो मैं आपको बार बार एक ही शब्द पे जोर देने जा रहा हूँ कि छोटी मोटी जो हवा होती है, छोटे मोटे भूत प्रेत होते हैं, वो उसके द्वारा निकल जाते हैं। इस प्रकार दोस्तों मैंने ये जो आपको टोटके बताए हैं, ये टोटके आप घर पर जब तक कोई साधक, भैरव और काली का साधक आपके घर पर नहीं आए, तब तक आप इन टोटकों के द्वारा वो भूत प्रेत की समस्या आप समाधान कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों उतारे के अंदर बहुत शक्ति होती है, उतारे के अंदर एक भोग होता है चौराहे पर क्षेत्रपाल का, हमारे क्षेत्रपाल का या माता मदानन का जो भोग होता है, उस भोग के द्वारा वह भोग उन तक पहुंच जाता है। जो क्षेत्र के रक्षक होते हैं, क्षेत्रपाल देवता होते हैं, और जो माता मदानन होती है जिसके अंदर ये सब जो मसानियाँ रहती है, उन तक ये भोग भोग पहुंच जाता है, तो वह समस्या का समाधान हो जाता है दोस्तों। तो मैंने आपको ये कुछ टोटके बताए हैं जो प्राचीन हैं, हमारे शास्त्रों के अंदर ये टोटके वर्णित हैं। तो इन टोटकों के द्वारा आप ये समस्या का समाधान कर सकते हैं। फिर उसके बाद में आपको अगर कोई सच्चा साधक, कोई भैरव का, कोई काली का भक्त मिल जाए दोस्तों, तो सच्चे साधक के द्वारा अपने घर के अंदर माँ भगवती का और भैरव का नवकुंडी, नवचंडी जो हवन होता है, नौ दिन तक वो हवन कराना है। नवचंडी हवन करा करके घर को बांधना है, घर को किलित करना है। आगे में घर को कैसे बांधना होता है, घर को कैसे किलन करना होता है, वह मैं आपको उपाय आपको बताऊंगा। एक नया वीडियो बनाऊंगा जिससे घर को कैसे बांधा जाता है, घर को कैसे किलित किया जाता है और किस मंत्र के द्वारा किया जाता है, कौन सी सामग्री होती है, उस प्रकार से मैं आपको वह नया वीडियो बना करके आपको बताऊंगा। तो दोस्तों अब अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं। अगर ये वीडियो में मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना और आप शेयर करना और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं आगे नई बहुत से ऐसे चमत्कारी वीडियो लेकर के आपके सामने प्रस्तुत होऊंगा जो मैंने जीवन में मैंने स्वयं ने किए हैं, मैंने खुद ने किए हैं, वो वीडियो मैं आपके सामने लेकर के आऊँगा दोस्तों। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। जय भैरुनाथ, जय भैरुनाथ, जय भैरुनाथ, जय भैरुनाथ, जय बाबा भैरुनाथ।